प्रणामित्रों मैं प्यूश मोवन आपके पसिदिदा चैनल विशेश और्जदेवाला में आपका पुने स्वागत करता हूँ आज हम फिर से उपस्तित हो गए हैं आपके लिए कुछ नया चीज लेकर तो बात करेंगे आज ऐसे जड़ी बूटी पर ऐसे आयरुवेद की ख पुजया देगा आपके बच्चों की याद्दाश को बढ़ाएगा और आपको बल भी देगा तो सूता जो है जो जच्चा है यानि जो छोटे बच्चे की माह है उसका दूद भी बढ़ाएगा और इस तो पुरुष को दोनों को ताकत देगा बच्चों की ग्रोध बढ़ तो लेट नहीं करते हैं शुरू करते हैं अपने इस आर्वेदिक चमातकारिक फॉर्मूले पर जो फॉर्मूला है यह आपको बहुत अच्छे से नोट करने ना चाहिए क्योंकि आर्वेद के उपर तो लोटना पड़ेगा आर्वेद ही है तो मुम्किन है यह दो मेरी पंचल करके दबा देजिए जिससे की सभी को यह मिलता रहा है वीडियो मेरी जो भी आएंगे जो भी ग्यांगी बातें मैं बता रहा हूँ उससे वह लोग क्यों वज्जित रहें तो अपने जितने भी गृप से उसके शेर कर दीजिए शुरू करते हैं यह वीडियो आज हम बात कर रहे हैं दो जड़ी बुटियों के मिश्टेन की जो की चमतकारिक फॉर्मॉला है और चमतकारिक फॉर्मॉला होने के बाद आपको इतनी उर्जा देता है कि आपको बाकि किसी भी तरह के एलिमेंट्स की किसी भी तरह के और सप्लिमेंट्स की जरूत नहीं पड़ेगी हां जी मैं यह दावे से कहा रहा हूं आपको इसके बाद में किसी सप्लिमेंट्स की जरूत नहीं पड़ेगी एक तो यह अश्वगंदा इसके बारे में मैंने पहले भी बताया है आपको सारी से मिल जाता है शतावर का चून और दूसरा ये अश्वगंदा आपने करना क्या है दोनों को बराबर बराबर मात्रा में मिलाकर रख लीजिए यह यह करनाड़ का चतावर है और यह'dag Canada का अश्वनंदा है吧 कर रब को सब्सक्राम किनाड़ के प्रोडक्स बहुत अच्छे हैं अई अ किन परेशने थिर्च कर लिए आनको मिस्करन और में करना क्या है आप ने झूत के साथ में लेना है 53 दि लेंगे आपको अपने अंदर अध्बुत चेंजे दिखाए देंगे आपको ऐसर लगेगा कि एक नई उर्जा आपको आ रही है अंदर से और आपके माइंड को एक दम रिलेस्ट करके रख देगी आपने जो पाउडर बना के रखा है अब आपने करना क्या है आपने एक चमच समस्वे से लेना है यानि आदा चमच सतावर आ गया उसमें और आदा चमच अश्रगंदा आ गया उसको दूद से लेना है सुबह नाश्ते के बाद शाम को खाने के बाद या दख लीजिए का सुबह नाश्ते के बाद आपको नीद भी अच्छी आएगी और आपको ऐसा लगेगा कि आपको जो टेंशन थी जो तनाव था वो निकल गया है प्रसूता यदी है जिसको दूद नहीं उतर रहा है उसके लिए दूद्च अबतकारी कोशदी है वह इसलिए कि इसके पिश्टन से दूद निकलना चालो हो जाता है दूद बहुत तेजी से उसको उतरता है और बच्चे की जो आपूर्ती है वह पूरी हो जाती है जोटे बच्चों को यह 10 साल से छोटे बच्चों को आगर आप यह देते हैं तो आप वा कितना देना है उनको आदि चमळ सुबह आदि चमळ स्वबतुको देना दूद से और शाल से बड़े बच्चे हैं तो उनको एक चमद सुबह एक चमद शाम को देना है इध्यान नखिएगा बच्चों की ग्रोथ इतनी तेजी से होगी कि आप इस चमतकार को देखकर हैरान रह जाएंगे बच्चों की बॉड़ी का पूछे के माइंड का पूरा ग्रोथ ये दोनों अपने उपर ले लेंगे लंबाई भी बढ़ेगी इसको लेने से यदि बच्चा थोड़ा बहुत स्पोर्टी है तो लंबाई बहुत अच्छे से बढ़ेगी अब आपका सवाल यह आएगा कि शतावर और अश्वगंदा का जो मिशन है यह जादो ही मिशन हैं हमें कब तक लेना चाहिए कित्ते दि ले सकते हैं आप इसे हमेशा भी ले सकते हैं यह आपकी कमजोरी को दूर करता रहेगा बल देता रहेगा आपके जो भी मैंस चीज़ें बताइए आपके दिमाग को शक्ति देगा आपको बल देगा प्रसुता को यदि प्रसुता कोई है तो दूद पिलाने के समय तो ले ल दवाई नहीं मिलती है यह आपको तो आप मेरे पास में फोन करके बता सकते हैं मेरे आशे मंगा सकते हैं आपको यह कहीं भी हम डिलेवर कर देंगे अलवर इंडिया नहीं मिले तो मुझे फोन कर लिजिए गा आप मुझे कमेंट में लिंग दीजिए तो लेना चालू आपके मन में जो भी कोई सवाल आता हूं विससे पूछते रहिएगा क्योंकि आयरवेद ही है तो मुम्किन है और आयरवेद पर तो लौटना ही होगा चलिए दोस्तों विजा लेता हूं फिर में लोगा आपसे किसी नए विडियो के साथ में आपसे फिर बात करने के लिए तब तक के लिए मुझे आप आगे दीजिए और देखते रहिए आपका अपना पसिंद्धा चैनल विशेश और सिधी वाला प्रणा मित्रों